हेलो एब्रीवन वेल्कम बैक टू एनेधर वीडियो आई होप सब कुछ वडियो चल रहो आप सब की जिन्दगी में यह है अपनी वर्ना जिसको तीन साल से जादा हो चुगा है इसका डैश कैम बोलते रहता है और यह देख लो कितनी चल चुगी है सेवंटी वन थाउजन प्लस यह चल चुकी है और जो इसमें एक दिक्कत आती है ना भाई वो है बस ग्राउंड क्लिरेंस की उसके सिवा इसमें कोई दिक्कत है नी वरना मैं उदर सो दरता अब सडैन है तो थोड़ा घूमफिर के जाना बड़ता है बस यही दिक्कते हैं सड यह बहुत ही विकार है एक तर इतने सारे एफ टेस्केड वाले हो चुके थे ना अरक में किड्व में चलो घ्क क यह ना चुक है ए पहर दह बाहर कहीं पर ना ना तो आज बहुत ही बेस्ट एक्जामपल है मेरे पास जैसे गाता है बिल्कुली प्रेक्टिकल एक्जामपल है मेरे पास हमारे किसी नोन का भाई इसी वर्ना में आइमीन सेम वर्ना मतलग जो मोडल होता है अब यह चीज में आपको क्यों बता रहा हूं वाली क्योंकि जादतर क्रेश टेस्ट जब होते हैं एर्बैक्स भी मैटर करते हैं बलगी सबकाने अलग अलग ही रूल्स और रेगुलेशन हैं जैसे ऑस्ट्रेलियन एंड करें अगर आपकी कार में डास नहीं है तो आपको जी मिटने भी बीच में कह दिया था कि हर कार में चेयर बैग आने चाहिए ओल्टो में यार कैसे चेयर बैग मतला कि इसकी कोस्टिंग किस सेग्मेंट को टार्गेट करती है यह सब चीजे छोड़ते हैं मैं आपको ना क्लिप दिखाता हूं जो वरना का एक्सिडेंट हुआ है तो हंजी देख ली क्लिप अब मैं आपको उताता हूं हुआ तो हुआ क्या बट जो सबसे बढ़िया चीज मुझे लगी ना है हुंड़ी में यह तो है दोन्नों एर्वैग खुल रखे थे नहीं तो अकसर आपने सुना हुआ कितने केस होते हैं कि एर्वैग खुलते ही नह दोनों खुल रखे थे क्योंकि जैसे मैं आपको दाया है दो ही एर्वैग आते हैं अब तो हुंड़ी ने बढ़िया गर रखे कि अपनी हर कार में मतलगी आइटन से स्टार्ट हो जाते हैं एस टेंडर चे एर्वैग यह दे रहे हैं चाहे बेस मोडर ले लो चाहे टॉप म सजी होगी यही रीजन हो सकता है बज केस ने पल्टी भी खाई अगर आपने ध्यान से पिलर स्पेस का देखा हो ना भाई पिलर स्पीस के डैमेज है बट स्टिल आप एक चीज़ देख रहे हो उच्छाथ इसकी कितनी इंटैक्ट थी और आगे से ही मतलब कि इसके एकसल ल करना कि उसकी हालत आपने देखी होगी मतलब कि वो भी ना मैं वीडियो चलाई देता हूं स्क्रीन पर उसका देखना और इसका देखना आई नो इंपक्ट भाई अलग-अलग हो सकते हैं जस्ट मैं आपको चीज बता रहा हूं अगर भाई जो न्यू वरना है यह फाई होने को पूरी कार भी खतम होगी सब कुछ ए इंपक्ट भी डिपेंड करता है बट हाँ एक चीज है जैसे आप कोई भी कार ओन करते हो इससे पहले में पास स्विफ्ट भी थी ओल्टो भी मारे घर में थी ब्रेजा भी थी अब सुफ्ट और ब्रेजा की ही बात कर लेते हैं स्विफ डिजायर थी वह इतनी हलकी लगती जो सामने नहीं जाड़ी यह वाली डिजायर थी यह इतनी हलकी हलकी लगती खूरी बाता चल जाता था कि हाँ भाई कार में थोड़ा दमखम कम है बट एस कंपेर टू ब्रेजा अब तो है तो मारूती ना ब्रेजा हमेशा से वह अब मैं जैसे परना है तीन साथ चला रहा हूं मुझे समझ आ जाता है कि है तो देखो सोलीड कारी अब मैं यह नहीं कह रहा है कि टाटा की तरह बिल्कुली टैंक है नहीं वह भी मैं एसेप्ट करता हूं बट हां बहुत तो के मन में डाउट होता है कि इसकी बिल्ट पर देखी लिए होगा एंड सबसे बड़ी बात बाई जो बंदें वही सेफ है कोई मिस हैपनिंग ऐसाच नहीं होई है और जबकि कार पूरी पलट की थी पलट के सिद्धी गरीवी है और बूट की बात करें डिग्गी की बात करें वह भी आपने देखी लिए होगी बिल् आप कार चलाएं सीट वेल्ट पहन के रखें ओवर स्पीडिंग ना करें और जैसे मैं व्लॉक कर रहा हूं कार चलते हैं यह बहुत लोग कहेंगे भाई यह भी गलत है बट यार मैं तब ही तो दीरे चलाता हूं आपने कोई भी वीडियो चेक कर लेना जब भी मैं व्लॉक करता हूं ना हमेशा कार को स्पीड लिमिट में चलाता हूं लोगी 60-70-80 बस ऐसे कभी कभी हो जाता है जब ट्रिप्स वगहरा पे जा रहे हैं किसी दोस दूस से शूट कर वा दिया कि थोड़ा खीच रहें कार वही है आर शोक तो सब कोई होता है आप लोगों ने भी कभी यह मुझे भेजे हैं मैक वी ने जिनके चश्मेयार बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी के हैं चश्मे में देशी अब बाश्य हो बहुत ही अवेलिबल है तो अगर आप भाई मेरी तरह रोज 100-500 किलमीटर कार में चलते हैं और रिफ्लेक्शन से प्रिशान होते हैं तो यह सं बहुत ही बढ़िया है और एक तोदे को पहने वे भी जचते हैं वो अलग बात है अगर हमारी शकल बढ़िया निया कुछ चीज हमें नहीं जचती बढ़ाई शकल को भाई बढ़िया बनाई देते हैं मेरा एक्जामपल ही देख लो एंड इनको पहन के ना भाई साफ साफ डि करना चलो जी पहुंच चुके अपने टिकाने पर यानि की डिटेलिंग जीला एक दो दिन से ना यार काम भी बहुत ज्यादा मंदा है और जो मेरे दिमाग में थोड़ सारे उसमें लगने है पैसे मेरे मन में है कि एक प्रोजेक्ट कार ले लिता हूं मैं ताकि थोड़ा ब बहुत ही दिखते हो रही है रेवेन्यू में तो डाउन जाई रहे चैनल व्यूज में भी डाउन जा रहे है तो कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा अब मैं सोचों कि पुरानी इंडेवर मतलब कि कुछ ऐसा कर लू फोर्चुनर तो नहीं पुरानी बट हां इंडेवर क् पुराने वाली आती थी भाई 3.0 बिल्कुली जोटा जो आती थी क्या लगती है रहो बड़ी बहुत लगती है सामने फोर्चुनर खड़ी है इससे भी बड़ी लगती है मैं सोच नहीं उसे लेके कुछ प्रोजेक्टव करें कुछ अलग करें जैसे लोही का बंपर डाल द बड़ा इंच वगते है तो वह सब चीज है वकितो डलेरे क्या बंटाया क्या थेजंद है वहाँ बताऊं जाब मदों काम की वी काम बी काम भी स्टार्टिंग क्योंकि मंदै को अधियो ऊद रसाते हैं लुद्रीने के काम नहीं में नहीं क्योंते हैं prosperity हो बेजिए इसे नह